Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. चलिए विद्वानों शुरू करते हैं Internal Combustion Engine। अब तक पिछली सीरीज से जो साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें सब कुछ पता होगा, लेकिन जो साथी हमारे साथ यहाँ से नए जुड़े हैं उनके लिए बता देते हैं विद्वानों, आपके लिए mechanicalengineering की और सीरीज़ कंप्लीट हैं, उनके सारे नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। इसी के साथ साथ Generalknowledge की भी सीरीज़ अवेलेबल है। जो भी कंटेंट आपको पढ़ाया जाता है आपके लिए पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल रहता है। जब चाहें उसे आप डाउनलोड कर कर फोटो कॉपी करा सकते हैं। आप चाहें तो अपना टाइम सेव करने के लिए, और जैसा भी आपको लगे कुछ भी आप अपडेट देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय रख सकते हैं। जो साथी अब तक का सभी कंटेंट देख चुके हैं वो अपनी राय, अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state, JEE, AE के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं, गेट, बीटेक, एएमआई। इस प्रकार से आप कंटेंट देखें, आपका सिलेबस मैच कराएं और इन नोट्सों का इस्तेमाल कर कर अपना टाइम सेव करें, एंजॉय करें सीरीज़। चलिए विद्वानों सीरीज स्टार्ट करते हैं। IC engine by Digital class। यहाँ पर आईसी क्या है साथियों, फुल फॉर्म क्या है, सब कुछ जानेंगे बारीकी से। स्टेप बाय स्टेप आप चलेंगे तो आपको कंप्लीट नॉलेज होगी। आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए पेशेंस होना अति आवश्यक है। जब आप शांति से जुड़े रहकर सीरीज देखते हैं तो आपके हर सवालों का जवाब आसानी से मिल जाता है। अंततः आप इधर उधर भटकते रहते हैं तो उसका क्या ऑप्शन या फिर ट्रीटमेंट दिया जाए आपके लिए। इसका सिर्फ सिंपल उपाय, अपने मस्तिष्क को शांत रखिए, शांति से सीरीज देखते रहिए। धीरे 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 आपको पता चलेगा, एक एक स्टेप रखते हुए आप बुलंदियों तक पहुंच चुके हैं। जिस शिखर पर आप जाना चाहते हैं वहां पहुंच सकते हैं, लेकिन आपको कंटिन्यूटी बनानी होगी और पेशेंस रखना होगा। किसी भी बड़े से बड़े गोल के लिए, किसी भी लक्ष्य के लिए छोटे-छोटे स्टेप होते हैं, उन्हीं को फॉलो करते हुए आसानी से किसी लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जा सकता है। बस शर्त यही है, आप कंटिन्यूटी बनाए रखें, पेशेंस रखें, धीरज के साथ काम करते रहें। बाकी कुछ भी आपका कन्फ्यूजन रह जाता है तो कमेंट बॉक्स आपका इंतज़ार कर रहा है। हम भी बेसब्री से आपके डाउटों का इंतज़ार करते रहते हैं, कब कोई डाउट आए हम आपके लिए सॉल्यूशन दें। आवश्यकता होगी तो नई वीडियो भी आपके लिए अवेलेबल कराई जाएगी। आते हैं विद्वानों इंजन की तरफ। इंजन यंत्र किसे कहते हैं? A device which transform one form of energy into another form. ये एक युक्ति है साथियों, डिवाइस है जो एनर्जी की एक फॉर्म को दूसरी फॉर्म में चेंज कर देती है, उसे आप इंजन कहेंगे। इस प्रकार सिंपल परिभाषा दे सकते हैं। आगे आपको ले जाया जाए साथियों, हीट इंजन किसे कहते हैं? हीट इंजन के बारे में जान लेते हैं। Heat engine is a device which transform the chemical energy of fuel into thermal energy and utilize this thermal energy into useful work. यहाँ पर साथियों हीट इंजन, ऊष्मा इंजन किसे कहते हैं? यह है साथियों हीट इंजन। ये डिवाइस है जो क्या करती है साथियों, ट्रांसफॉर्म करती है, परिवर्तित कर देती है केमिकल एनर्जी जो फ्यूल की होती है उसको थर्मल एनर्जी में, और इससे थर्मल एनर्जी से इसका इस्तेमाल कर लेते हैं किसी यूजफुल वर्क में, तो वो हीट इंजन कहलाता है।
इस प्रकार की सिंपल डेफिनेशन से आप स्टेप बाय स्टेप चलते रहें, आपके लिए जो भी मेजर पोर्शन है जो आप जानना चाहते हैं सब कुछ समझ में आ जाएगा, आप इस फील्ड में एक्सपर्ट हो जाएंगे। क्लासिफिकेशन ऑफ इंजन अब करते हैं साथियों। क्लासिफिकेशन किन किन वर्गों में इन्हें रखा जा सकता है, किन पहचानों से इन्हें पहचाना जा सकता है। तो इस प्रकार आते हैं इंटरनल कंब्यूशन इंजन की तरफ, जिसमें अंदर दहन होता है, और एक्सटर्नल कंब्यूशन इंजन भी होते हैं साथियों, जिनमें बाहर दहन किया जाता है। दहन होता है साथियों, पावर स्ट्रोक जिसे कहते हैं। आप जुड़े रहेंगे तो धीरे धीरे आपको हर टर्म पता चल जाएगा डिटेल में। अभी आप मानकर चल लीजिए इंजन के जो इंजन है उसके अंदर फ्यूल में उसको बर्न किया जा रहा है, कंब्यूशन कराया जा रहा है, जिससे एनर्जी ली जा रही है, उसके लिए इंटरनल कंब्यूशन इंजन कहा जा रहा है। यदि ये दहन बाहर किया जाए, कंब्यूशन बाहर किया जाए, फ्यूल को बाहर जलाया जाए और यहाँ घूमते फिरते एनर्जी आए आपके पास, तो वो एक्सटर्नल कंब्यूशन इंजन कहलाएगा। अब आते हैं इंटरनल कंब्यूशन इंजन की तरफ। इसमें इसका और आप सब डिवाइड कर सकते हैं इसको, रोटरी होता है, रेसिप्रोकेटिंग होता है। तो रोटरी आईसी इंजन, अब रोटरी में भी ओपन साइकिल, गैस टरबाइन और सेकंड लिया जाए साथियों वेंकेल इंजन। सेकंड आते हैं रेसिप्रोकेटिंग आईसी इंजन की तरफ, गैसोलीन इंजन, डीजल इंजन। इस प्रकार से इनका क्लासिफिकेशन आप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं एक्सटर्नल कंब्यूशन इंजन। यहाँ पर बाहर फ्यूल जलाया जाएगा, उससे एनर्जी ली जाएगी। जैसा साथियों स्टीम इंजन हुआ करते थे पहले, भाप के इंजनों का आपने नाम सुना होगा, आप इंजीनियर हैं, सीरीज देख रहे हैं, ऑलरेडी आपने कॉलेजों में प्रैक्टिकल किए होंगे, तो वहाँ पर इसकी बहुत लो एफिशिएंसी होती है, बहुत एनर्जी आपकी वेस्ट चली जाती थी। इसलिए बाद में इंटरनल कंब्यूशन इंजन आए, आज तक चलते आ रहे हैं। इनमें भी इनको डिवाइड किया जाए, रोटेरी एक्सटर्नल कंब्यूशन इंजन, इसमें भी इसको सब डिवाइड किया जाए, steam turbine, gas turbine, second reciprocating external combustion engine, steam engine और स्टार्लिंग इंजन। इस प्रकार से इनको क्लासीफाई किया जा सकता है। जैसा कि साथियों एक्सटर्नल कंब्यूशन इंजन के बारे में आपको बता देते हैं। यहाँ पर आप कोई बॉयलर लेते हैं, उसमें फ्यूल जलाते हैं, इसको हीट देते हैं, किसी प्रकार से आपके पास कुछ फ्यूल है, कोई ईंधन है, उससे इसमें आप भाप बनाएंगे, इस भाप का इस्तेमाल करेंगे इंजन को चलाने में, जिससे आपकी क्रैंक व्रैंक घूमेंगी, वो आप डिटेल में आगे जानेंगे। तो यहाँ पर जो स्टीम एनर्जी है उसका इस्तेमाल कर कर इसको घुमाया जाएगा। तो यहाँ पर कंब्यूशन कहाँ हो रहा है, बाहर हो रहा है इंजन से। ये आपने अपने कॉलेज टाइम में ज़रूर जान लिया होगा इनके बारे में, बाद में अपन स्टडी करेंगे साथियों और डिटेल में। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो किसी भी डाउट के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।